हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी बढ़िया होंगे। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बेस्ट नोट TUTORIALS पर। तो आज हम पढ़ने वाले हैं प्राचीन भारत के इतिहास में प्रागैतिहासिक काल के पार्ट टू को। तो प्रागैतिहासिक काल के पार्ट वन के वीडियो में हमने पढ़ा था पुरा पाषाण काल के बारे में, और वीडियो के पार्ट टू में आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य पाषाण काल यानी कि मिडिल स्टोन एज के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मध्य पाषाण काल, जिसे इंग्लिश में बोला जाता है मिडिल स्टोन एज। इस काल में प्रयुक्त होने वाले उपकरण आकार में बहुत छोटे होते थे, जिन्हें लघु पाषाण उपकरण या इंग्लिश में माइक्रोलिथ कहते थे। पुरा पाषाण काल में प्रयुक्त होने वाले कच्चे पदार्थ क्वार्ट्जाइट के स्थान पर, अ, मध्य पाषाण काल में जेस्पर, एगेट, चर्ट और चालसिडनी जैसे पदार्थ प्रयुक्त किए गए। यानी कि मध्य पाषाण काल का जो समय था उस टाइम पे जो भी उपकरण प्रयुक्त किए जाते थे वो आकार में बहुत ही छोटे होते थे, जिसके कारण इन्हें लघु पाषाणोपकरण यानी कि छोटे पाषाण के पत्थर के उपकरण, अ, माइक्रोलिथ नाम दिया गया था, ऐसा कहा जाता था। पुरा पाषाण काल में जो प्रयुक्त होने वाले कच्चे पदार्थ यानी कि क्वार्ट्जाइट के स्थान पर मध्य पाषाण काल में जेस्पर, एगेट, चट और चालसिडनी जैसे पदार्थ प्रयुक्त किए गए। यानी कि जब, अ, पुरा पाषाण काल था उस टाइम पे अगर कच्चे पदार्थ जो होते थे वो क्वार्ट्जाइट का प्रयोग किया जाता था, लेकिन मध्य पाषाण काल में इनकी जगह पर ये अन्य चीज़ें प्रयोग में की जाने लगी। इस समय के प्रस्तर उपकरण राजस्थान, मालवा, गुजरात, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश एवं मैसूर में पाए गए हैं। जो मध्य पाषाण काल के, अ, उपकरण हैं ये पाए गए हैं इन स्थानों पर राजस्थान, मालवा, गुजरात, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश एवं मैसूर में ये पाए गए हैं। और अभी हाल में ही कुछ अवशेष मिर्जापुर के सिंगरौली बांदा एवं विंध्य क्षेत्र से भी प्राप्त हुए हैं। अभी हाल में जो अवशेषों को प्राप्त किया गया तो वो इन जगहों से प्राप्त हुए हैं। अगला पॉइंट आता है मध्य पाषाण कालीन मानव अस्थि पंजर के कुछ अवशेष प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के सराय नाहर राय तथा महदहा नामक स्थान से प्राप्त हुए हैं। यानी कि, अ, जो कुछ अवशेष प्राप्त हुए हैं इन जगहों से भी प्राप्त हुए हैं, प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के सराय नाहर राय तथा महदहा नामक स्थान से प्राप्त हुए। अब यहाँ पे एक वर्ड आता है अस्थि पंजर। अस्थि पंजर बोलते हैं हड्डियों के ढांचे को, यानी कि जिसे कंकाल भी बोला जाता है, तो वो होता है अस्थि पंजर। अगला पॉइंट आता है मध्य पाषाणकालीन जीवन भी शिकार पर अधिक निर्भर था, यानी कि पुरा पाषाण काल की ही तरह इसमें लोग ज़्यादा शिकार पर निर्भर रहते थे। इस समय तक लोग पशुओं में गाय, बैल, भे-, अ, भेड़, घोड़े एवं भैंसों का शिकार करने लगे थे। यानी कि अपने, अ, भोजन के लिए इन सारे पशुओं का शिकार करते थे, गाय का, बैल का, भेड़, घोड़े और भैंसों का ये लोग शिकार करते थे। इन्हें उनका प्रयोग पता नहीं था कि हम गाय से दूध भी प्राप्त कर सकते हैं, बल्कि ये लोग केवल शिकार करते थे। अ, सेम वैसा ही था इस मामले में ये पुरा पाषाण काल के लोगों की तरह।
जीवित व्यक्ति के अपरिवर्तित जैविक गुणसूत्रों के प्रमाणों के आधार पर भारत में मानव का सबसे पहला जो प्रमाण मिला है वो केरल से मिला है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, जो सबसे पहला मानव का प्रमाण मिला है वो मिला है केरल से, जो सत्तर हजार साल पुराना होने की संभावना है, जिसके यानी कि ऐसा माना जाता है कि ये सत्तर हजार साल पुराना है ये शरीर जो है, मृत शरीर। इस व्यक्ति के गुणसूत्र अफ्रीका के प्राचीन मानव के जैविक गुणसूत्रों जीन से पूरी तरह मिलते हैं, यानी कि जो ये हमें प्राप्त हुआ है तो इस व्यक्ति के जो गुणसूत्र हैं वो सारे मिलते हैं अफ्रीका के प्राचीन मानव के जैविक गुणसूत्रों से, तो उनसे मेल खाते हैं। यह काल वह है जब अफ्रीका से आदि मानव ने विश्व के अनेक हिस्सों में बसना प्रारंभ किया, जो 50 से सत्तर हजार साल पहले का माना जाता है। यह वह काल है कि जब अफ्रीका से जो आदि मानव थे उन्होंने विश्व के अनेक हिस्सों में बसना प्रारंभ कर दिया था, अन्य जगहों पे भी वो रहने लगे थे, यानी कि 50 से सत्तर हजार साल पहले का ये माना जाता है। कृषि संबंधी प्रथम जो साक्ष्य मिले हैं वो मिले हैं सांभर राजस्थान में पौधे बोने का है, जो कि ईसा से सात हजार वर्ष पुराना है। यानी कि जो सबसे पहले किसी भी प्रकार से कृषि का जो साक्ष्य मिला है वो मिला है सांभर राजस्थान से, जहाँ पर पौधे बोने का साक्ष्य है और ये है सात हजार वर्ष पुराना। तीन हजार ईस्वी से पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व के बीच सिंधु घाटी में एक उन्नत सभ्यता वर्तमान थी, जिसके अवशेष मोहनजोदड़ो यानी कि मोहनजोदड़ो, तो मोहनजोदड़ो जो है एक जगह का नाम है जिसका अर्थ होता है मुर्दों के टीले। मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मुर्दों के टीले। और हड़प्पा में मिले हैं, जो अवशेष मिले हैं वो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा में मिले हैं। विश्वास किया जाता है कि भारत में आर्यों का प्रवेश बाद में हुआ था, यानी कि हडप्पा सभ्यता के बाद आर्यों का प्रवेश हुआ था। और वेदों में हमें उस काल की सभ्यता की झांकी मिलती है, यानी कि जब हम आगे वैदिक काल का इतिहास पढ़ेंगे तो हम आर्यों के बारे में भी जानेंगे, तो उसमें इसके बारे में जानकारी मिलती है। आगे आता है मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण में कुछ साक्ष्यों के आधार पर प्रतीत होता है कि लोग कृषि एवं पशुपालन की ओर आकर्षित हो रहे थे। यानी कि जब कुछ साक्ष्य मिले हैं कृषि के, पशुपालन के, तो उससे प्रतीत होता है, ऐसा पता चलता है कि लोग इन चीज़ों के प्रति आकर्षित हो रहे थे। इस समय मिली समाधियों से स्पष्ट होता है कि लोग अंत्येष्टि क्रिया से परिचित थे। यहाँ पे एक वर्ड आता है अंत्येष्टि क्रिया। अंत्येष्टि क्रिया को बोला जाता है अंतिम संस्कार, जो कि किसी भी व्यक्ति के मृत्यु के पश्चात जो संस्कार किया जाता है उसे बोलते हैं अंत्येष्टि क्रिया या अंतिम संस्कार। तो उस टाइम पे लोग इस चीज़ से भी परिचित थे, अंत्येष्टि क्रिया से।
मानव अस्थि पंजर के साथ कहीं कहीं पर कुत्ते के अस्थि पंजर भी मिले, यानी कि मानव के कंकाल के साथ साथ कहीं कहीं पे कुत्तों के भी कंकाल मिले हैं, जिससे प्रतीत होता है कि लोग मनुष्य के प्राचीन काल से ही सहचर थी। यानी कि जो ये लोग थे, यानी कि जो पशु भी थे, कुत्ते, ये सारी, ये क्या थे, मनुष्य के सहचर थे, मनुष्य के साथ रहने वाले थे, यानी कि मनुष्य उन्हें अपने साथ रखता था, पालतू बनाता था, पालता था। बागौर और आदमगढ़ में छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास मध्य पाषाण युगीन लोगों के द्वारा भेड़े, बकरियाँ रख जाने का साक्ष्य मिलता है। मध्य पाषाण युगीन संस्कृति के महत्वपूर्ण स्थल हैं। तो अब हम पढ़ेंगे मध्य पाषाण युगीन के कुछ प्रमुख स्थल। तो इसमें एक स्थल आता है बागोर, जो कि राजस्थान में है। दूसरा आता है लंगनाज, जो गुजरात में है। सराय, नहर राय, चोपनी मांडो, महगढ़ा व दमदमा, ये उत्तर प्रदेश में, और भीमबेटका आदमगढ़ ये है मध्य प्रदेश में। तो ये कुछ स्थल हैं मध्य पाषाण युगीन के, जो कि इन इन क्षेत्रों में पड़ते हैं। इसके बाद अब आता है नव पाषाण अथवा उत्तर पाषाण काल। इसको बोला जाता है नियोलिथिक और नॉर्थ स्टोन एज, इसे इंग्लिश में बोला जाता है। साधारणतः इस काल की सीमा 3500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी के बीच मानी जाती है। यूनानी भाषा का नियो शब्द नवीन के अर्थ में प्रयुक्त होता है, इसलिए इस काल को नवपाषाण काल भी कहा जाता है। यानी कि जो नवपाषाण काल का जो माना जाता है तो ये 3500 ईस्वी से 1000 ईस्वी के बीच ये माना जाता है ये काल। और जो यूनानी भाषा का नियो शब्द है, इसका अर्थ होता है नवीन, यानी कि नया। तो इसी कारण से इसका नाम जो बोला जाता है, इस काल का नाम वो बोला जाता है नवपाषाण काल, यानी कि नवीन पाषाण काल, नए के अर्थ में ये प्रयुक्त होता है। इस काल की सभ्यता भारत के विशाल क्षेत्र में फैली हुई थी। सर्वप्रथम 1860 ईस्वी में ली मेसुरियर ने इस काल का प्रथम प्रस्तर उपकरण उत्तर प्रदेश की टोंस नदी की घाटी से प्राप्त किया था, जो कि सबसे पहले इस सभ्यता का जो एक उपकरण प्राप्त किया था वो 1860 ईस्वी में, जिनका नाम था ली, जिनका नाम था ली मैसूरियर, इनके द्वारा प्राप्त किया गया था। तो इन्होंने एक प्रस्तर उपकरण प्राप्त किया था। प्रस्तर उपकरण बोलते हैं पत्थर के उपकरण, यानी कि पत्थरों के द्वारा बनाए गए उपकरण। तो इन्होंने इसे प्राप्त किया था उत्तर प्रदेश के टोंस नदी की घाटी से इन्हें प्राप्त किया था। इसके बाद अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में निबलियन फ्रेजर ने कर्नाटक के बेलारी क्षेत्र को दक्षिण भारत के उत्तर पाषाणकालीन सभ्यता का मुख्य स्थल घोषित किया था। यानी कि उनका मानना था कि जो उत्तर पाषाणकालीन सभ्यता का मुख्य स्थल है वो है कर्नाटक का बेलारी क्षेत्र। तो इस तरीके से इन्होंने बताया था।
इसके अतिरिक्त इस सभ्यता के जो मुख्य केंद्र बिंदु हैं वो है कश्मीर, सिंध प्रदेश, बिहार, झारखंड, बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, असम आदि। तो जो ये सभ्यता थी नवपाषाण काल, तो इसमें ये अन्य इसके मुख्य केंद्र बिंदु थे जहाँ पे ये सभ्यता मानी जाती है। तो इस वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे। अगले वीडियो अगले वीडियो में हम ताम्र पाषाणिक काल के बारे में पढ़ेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा कीजिएगा। Thank you so much.